जैश्री कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में दोस्तों, आज मैं पालक ग्रो करूंगी इस पैकेट में पालक के बीज हैं जो कि मैंने लोकल शोप से बाई किये हैं आप देख सकते हैं पालक के बीज पालक मैं फर्स टाइम ग्रो करने जा रही हूँ और जो पालक के बीज हैं उन्हें भी मैं पहली बार ही देख रही हूँ अगर आप भी घर पर और्गैनिक पालक ग्रो करना चाहते हैं तो आप भी इस प्रकार बीज को खरीद कर उन्हें लगा सकते हैं ये मैंने मिट्टी तियार कर लिया है जिसे मैंने मोश्चराइज भी कर लिया है पालक को ग्रो करने के लिए मैंने इस टूटे हुए प्लास्टिक के टब को यूज किया है और उसमें एक पोली बैक को अजस्ट कर दिया है पालक को ग्रो करने के लिए जादा गहरे पोट की आ कर लिया है और अब मैं इसके बीज को इस प्रकार से स्प्रिंकल कर रही हूं जो बीज है वो एक दूसरे में ओवरलैप ना हो अगर बीज एक ही जगह पर जादा इकठे हो जाते हैं और उनकी ओवरलैपिंग हो जाती है तो उनका जो जर्मिनेशन रेट है वो डिक्रीज हो ज जाते हैं पहले मुझे लगा था यह सारे बीज एक ही टब में आ जाएंगे लेकिन फिर वही ओवरलैपिंग होने का डर था इसलिए मैंने दूसरे चोटे टब का भी इस्तेमाल किया है और इसमें पालक के बीज को मैंने ग्रो किया है इसकी भी मिट्टी को मैंने अच्छे स खाद को इस्तेमाल किया है जो और गैनिक खाद होती है वो आप घर पर भी बना कर यूज कर सकते या फिर आप नरसरी से लाकर उसे इस्तेमाल कर सकते हैं बीज को स्प्रिंकल करने के बाद एक पतली लेयर मिट्टी की इस पर धकनी होती है ध्यान रहे जादा मोटी लेयर मि पालक को हम सेप्टेंबर के लास्ट वीक और ऑक्टूबर के फर्स्ट वीक तक ग्रो कर सकते हैं क्योंकि जो मोसम होता है इस समय सुभा शाम ठंड वाला और दोपैर को गर्मी वाला होता है बीजों के जर्मिनेशन के लिए जो दोपैर की गर्मी होती है वो अति आवशक है ब के पास धीरे धीरे हमें पानी देना है ताकि हमारे जो बीज है वो इधर उधर ना हो सके मैं भी यह और गैनिक पालक फर्स टाइम ग्रो कर रही हूं अगर बीज अच्छे से जर्मिनेट हो गए तो एक हफते के अंदर-अंदर अंकुरित हो जाएंगे और लगबग डेट से दो महिने में मैं इसकी पहली हार्वेस्ट भी कर सकती हूं लेट सी होप फोर दा बेस्ट इफ यू लाइक दे वीडियो दन प्लीज सब्सक्राइब दे चैनल थैंक यू सो मच फो वोचिंग